विश्ट कर आप देखे हैं ने सब आपके साथ बीदी क्रिष्ट्य जर्मास्टमी के तेवार इस बार 18 अगस्त मनाया जा रहा है इस साल क्रिष्ट्य जर्मास्टमी पर धुर्ग और वृधियोग बन रहे हैं जो बहुत सुब माने जाते हैं माना जЯता है कि जदमास्टमी का व्रद वीधियी विदान से काना की पूजा करने से मनवांचीप फल में इस दिन बाल गोपन की पालती सजाई जाती है उनका सिंगार किया जाता रासी के नुशार कानहा का सिंगार करने से ना सिर्फ भागे बढ़ता है बलकि व्यक्ति को हर्ष कतरा की कष्टों से मुक्ति मिल जाती है तो आईए जानते हैं कि रासी नुशार कैसे आप सजाए अपने कानहा को मेरिस रासी इस रासी के जातको गोकाना का सिंगार लाल रंग की वस्तर से करना चाहिए इससे आपका दामपती जीवनी सुख में रहे और माजी करस्ते मुक्ती मिलेगी रिशव इस रासी के जातको गुबान कुपाल का सिंगार चानली की वस्तर से करना चाहिए इससे भगवान स्री कृष्ण की किर्पा आप पर हमेसा बनी रहेगी मिथुन रासी मिथुन रासी की जातों को गोकर नहीं का सिंगार लहरियां प्रिंट वाले वस्तरों से करना चाहिए इससे आपके सहा सो प्रेकाम पर वृत्ती होगी करक राशी करक राशी की की जातों पर स्रीकृष्ण की विशिष्ट किर्पा होती है भगवान की किर्पा से इन्हें हर कारे में सफलता मिलती इस राशी की लोगों को कृष्ण का सिंगार स्तफिद वस्तर से करना चाहिए सिंग राशी इस रासी के जातो को कृष्ण भगवान का सिंगार, गुलावी रंग के वस्तुँ से करना चाहिए, इसके बाद उन्हें अश्टगंध का तीला करना ना बोलें स्याक्रों मान सम्बान की प्राप्ति होगी, कन्या रासी कन्या रासी वालों को भगवान स्रीकृष्ण का सिंगार हरे रंग के वस्तर से करना चाहिए इसके बाद उने चंदन का पीका लाया आप पर कन्या का किर्पया बनी रहेगी तुला रासी इस रासी के चातों को पर स्रीकृष्ण भगवान की बिसे स्कृपपा होती है आप लो समर्दी पाशिवाद मिलेग और आतिक लाप की योग बनेंगे धनु राशी धनु राशी वाले मुल्डी धर का सिंगार पीले वस्तर से करें और बोग में भी पीले रंकी ही मिटाई और पिक करें इससे आपकी जीवन में कोई परेशानी नहीं आएगी मक्कर राशी अस पाशी वालों को मुल्डी धर का सिंगार नीले रंके वस्तरों से करना चाहिए ऐसा करने से आपको जीवन के हर चेत्रों सफलता मिलेगी मीन राशी इस राशी की लोग पितांबरी वस्तरों अपीले ही रंके कुंडलों से कान्या का सिंगाय करें ऐसा करने से आपकी जीवन में डें सारी कुछियों का आगमन होगा